के वसुआ गाइस क्रिश्यर मेरे को लगते कि आप में से जाए लोग जो यह वीडियो देख रहे हैं उन लोगों को ना Redmi Note 9 Pro and Realme 6 में इसलिए वीडियो देख रहे हैं तो आप लग ऐसे मेरे को कमेंट में बता सकते हैं कि आप लोगों है या फिर आप लोग ऐसी देख रहे हैं और इस वीडियो में मैंने G90T & 720G को बहुत ही डीटेल में कंपेर किया है और बहुत एच्छे से समझा है तो वीडियो को पूरा देखना तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा जलендे बहुत सारे लोगों को यह लग रहा होगा gusto अभी कोई कंपेरिजिन बचता नहीं लेकिन तो जाएज ब्योगों बता दू कोई भी मतलब नहीं है कि अगर आपका process technology छोटा हुआ तो आपको performance में भी boost देखते को मिलेगा तो यह आपको clear करना था जो कि मैं आप लोग को clear कर दिया है तो गाइस अभी हम लोग CPU के बारे में बात करते हैं जो six efficient core है वो आप लोग को देखने को मिलता है cortex के A55 के उपर लेकिन यहाँ पर snapdragon ने क्या क्या snapdragon ऐसे ही arm के core score लगा नहीं देता वो थोड़ी बहुत customization करता है उसके बाद उसको नाम देता है cryo का तो यहाँ पर आप लोग को custom cryo 465 के course देखने को मिलता है clock speed के अगर बारे में हम लोग बात करें तो G90T के जो दो performance score है वो है 2.05 GHz के and जो 720G है उसका जो दो performance score है वो है 2.3 GHz पर तो यहाँ पर भी आप लोग को लग रहा होगा 720G better है लेकिन मैं आप लोग बता दू ऐसी कोई भी बात नहीं है बाकी के जो 6 course है 720G में है वो है power efficiency score वो आप लोग को देखने को मिलता है 1.8 GHz लेकिन गाइस अगर आप लोग देखो के G90T की तरफ तूदर आप लोग को जो बाकी के course मिलता है 6 course वो आप लोग को 2 GHz पर मिलता है तो यहाँ पर आप लोग को जो multi-code performance है वो आप लोग को बेटर देखने को मिलता है G90T में जो single code जो peak performance आप लोग को ज्यादा देखने को मिलता है वो आप लोग को 720G में देखने को मिलता है तो अगर आप लोग दोनों CPU को compare करोगे तो CPU पार यहाँ पर 4.55% faster है G90T में दोनों ही gaming processors है guys तो अगर हम लोग gaming के बारे में ही ना बात करें तो कैसा होगा और gaming में जो सबसे ज्यादा important होता है वो है GPU तो G90T में आप लोग को दिखने को मिलता है Mali का G76 वाले GPU और जो clock है 800 MHz तक और guys यह एक 4 core बाले GPU है बहुत ज्यादा पारफुल है gaming के लिए and अग G20G में आप लोग को Adreno 618 GPU देखने को मिलता है तो guys यहाँ पर अगर मैं आप लोग को clearly बताओ कि किसमें आप लोग को ज्याद अच्छा gaming performance देखने को मिलेगा तो इधर आप लोग को फिर से G90T बेटर देखने को मिलेगा gaming performance में क्योंकि यह 4 core बाले GPU है और यहाँ पर Adreno 618 क इतने core का ही पर भी मिंसन नहीं है और मैं बता सकता हूं कि gaming के लिए G90T एकदम 20 है इसके बाद हम लोग RAM के बारे में बात करते है तो आप लोग को बता ही होगा कि RAM कितना ज्यादा important होता है और RAM जितना ज्यादा fast हो और जितना ज्यादा हो उतना ही Android के लिए अच्छा होता है और RAM हम लोग को editing के time भी काम में आता है तो अगर आप लोग देखोगे तो G90T में आप लोग देखने को मिलता है 2133 MHz वाला RAM maximum सपोर्ट करता है और maximum 10 GB तक RAM सपोर्ट करता है LPDDR4X और अगर आप लोग 720G को देखोगे तो यहां पर आप लोग को 1866 MHz वाला RAM देखने को मि आच के time पर हमारे smartphone के लिए तो AI बहुत ज्यादा important चीज़ है तो अगर आप लोग देखोगे तो G90T में उतना ज्यादा आप लोग को अच्छा AI का support नहीं मिलता क्योंकि यह gaming focus processor है अगर other side में आप लोग देखोगे 720G को तो इधर आप लोग को बहुत ज्यादा अच्छा AI यहां अच्फा सपोर्ट देखने को मिलता है अगर 720G के बारे में बात करें तो आप लोग को 5.1 का Bluetooth सपूर्ट देखने को मिलता है और 720G में वाइफ ए 6 का सपूर्ट अप लोग को देखने को मिलता है पर सेकंड है और अगर हम लोग देखेंगे 720G को तो यहां पर आप लोगो 800 Mbps देखने को मिलता है अपलोड स्पीड दोनों का इसम है 150 Mbps का और यहां पर जो 720G इसमें एडिशनल चीज किया है इसमें आप लोगो नाविक का सपोर्ट देखने को मिलता है जो कि इसरो ने डिबलब किया है और यह हमेरे इंडियन्स के लिए बहुत एक प्राउड मुमेंट है और जो कि हम लोगो 720G में देखने को मिलता है तो गाइस अगर हम लोग final conclusion के बारे में बात करें कि इन दोनों processor में कौन सा जादा better है तो गाइस आप लोगों ने खुद ही देखा कि G90T हर एक मामले में 720G से better है बहुत ही बड़िया performance आप लोगो देखने को मलता है performance के मामले में G90T बहुत ही better है 720G से तो अगर आप लोग performance के लिए gaming के लिए especially gaming के लिए अगर आप लोग कोई phone लेना चाहते हो तो G90T आपके लिए एक अच्छा option हो सकता है लेकिन गाइस अगर आप लोगों के overall stability चाहिए के overall AI का अच्छे से यूज करना है तो मैं बोल सकता हूं कि इधर आप लोगो 720G ज्यादा बेटर मिलता है और नभी कभी support मिलता है तो यह आपके उपर है कौन सा आपका priority है और चिभी में अब लोग को समझ में आया किया हो अगर इंअधी में कॉछाना or थैयर थैक्स हूं जिए न पूछ Azra next one, peace!